सो hello everyone, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ the derma co के one percent salicylic acid daily face wash का review. तो पहले मैं आपको ये बताऊं कि मेरा जो स्किन टाइप है वो कॉम्बिनेशन स्किन टाइप है एंड यहाँ इसकी मैंने अच्छे से डिटेलिंग की, उसके बाद मैंने इसे सिलेक्ट किया स्मीटन से ट्रायल पॉइंट्स में, आ, क्योंकि मैं जब भी कुछ नया प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ तो उसका ट्रायल पॉइंट्स मंगवा लेती हूँ और वो ऑलवेज मुझे स्मीटन पे मिल जाता है, तो मेरे पैसे बच जाते हैं। बहुत बार मुझे बहुत सी चीज़ें सूट नहीं करती तो मेरे पैसे बच जाते हैं। तो ये है salicylic acid. Salicylic acid एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो कि बहुत सी मेडिसिन्स बनाने के काम आता है, स्किन से रिलेटेड या फिर बहुत सी मेडिसिन्स बनाने के काम आता है। एंड स्किन से रिलेटेड अगर आप इसे किसी भी प्रोडक्ट में देख रहे हैं तो ये हो सकता है आपकी स्किन पर सूट कर जाए और इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हों। लेकिन जिनकी स्किन पर ये सूट ना करे तो उनकी स्किन पर बहुत सी प्रॉब्लम्स हो सकती है, लाइक स्किन पर ड्राइनेस आ सकती है, टीनी टीनी पिंपल्स हो सकते हैं, स्किन पर इचिंग हो सकती है, इरिटेशन हो सकती है, स्किन स्वेल्ड कर सकती है। तो ये बहुत सारे ऐसे इसके आपको जो रिजल्ट्स है देखने को मिलेंगे अगर ये आपकी स्किन पर सूट ना करे। तो आपको ये चाहिए कि कोई भी ऐसा जब आप प्रोडक्ट देखें तो आपको एक पैच टेस्ट जरूर कर लेना है अपने नेक एरिया पर या आपका जो आर्म्स का सेंसिटिव एरिया होता है यहाँ पर आपको ज़रूर टेस्ट कर लेना है, उसके बाद ही आपको कुछ ऐसा प्रोडक्ट यूज़ करना है। तो मैं आपको बताऊं कि मेरा इसके साथ एक्सपीरियंस क्या रहा, तो टोटली डिफरेंट था। मैंने the derma co के बारे में बहुत सुना था कि इसके प्रोडक्ट बहुत अच्छे होते हैं, इनका जो प्रोडक्ट बनाया जाता है वो डॉक्टर से पूछ के बनाया जाता है कि skincare पे किस तरह का सूट करेगा एंड उसके बाद उनके सजेशंस के बाद बनाया जाता है, पर्टिकुलर प्रॉब्लम्स को लेकर बनाया जाता है। बट इस face wash ने टोटली गलत साबित कर दिया। तो पहले मैं आपको बता देती हूँ, कुछ इस तरह की आउटर पैकेजिंग में आया था one percent salicylic acid daily face wash और ये वन हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़ का थर्टी एम एल की क्वांटिटी में मिल जाता है। लेकिन अगर आप इसका बड़े वाला पैक खरीदने जाते हैं तो आपको दो सौ सत्तर या दो सौ अस्सी रुपये में आराम से मिल जाएगा ऑनलाइन शॉपिंग करने पर। तो प्राइजेस इसके मुझे लगता है कि हाँ रीजनेबल से हैं the derma co के, बट एंड टू इयर्स की लॉन्ग शेल्फ लाइफ इसके अंदर मिल जाती है। एंड ऐसा कंपनी का क्लेम करना है कि इनके जितने प्रोडक्ट हैं वो पैराबेन फ्री हैं, सिलिकॉन फ्री हैं, सल्फेट फ्री है और फ्री है एंड मिनरल ऑयल फ्री है, कुछ भी ऐसा नहीं है। उसके साथ साथ डर्माटोलॉजिकल टेस्टेड अप्रूव है। एंड कुछ इस तरह से इसे डिज़ाइन किया गया है तो ये ऐसा लगता है कि जैसे कि ना आप कुछ मेडिसिन्स टाइप अपना ट्रीटमेंट ले रहे हैं उस पर आप इसका यूज़ कर रहे हैं, तो कुछ इस तरह से इसकी डिज़ाइनिंग की गई है। तो और कुछ इंटरनल बॉटल इसकी ट्यूब जो है ऐसी मिल जाती है, इसमें है face wash एंड ये फ्रेगनेंस फ्री होते हैं, लेकिन ये बिल्कुल भी ऑर्गेनिक नहीं होते, बिल्कुल भी नेचुरल इंग्रेडिएंट के साथ नहीं बने हैं। एंड ये यहाँ इसके बैक साइड में इसकी जो है इंग्रेडिएंट लिस्ट मेंशन है, यहाँ पर क्लियरली मेंशन नहीं है कि इसके अंदर नेचुरल इंग्रेडिएंट डाले गए हैं, बट ये जितने भी हैं इसके अंदर बहुत से ऐसे केमिकल्स भी डाले गए हैं जो कि बहुत से लोगों की स्किन पर सूट ना करें। तो मैंने जब इसे यूज़ किया तो मेरी स्किन पर ना बहुत ज़्यादा ड्राइनेस हो गई, एक्चुअली मैंने इसे वन टाइम ही यूज़ किया, मेरी स्किन कॉम्बिनेशन है और अभी समर्स भी चल रही है और समर्स में आपको पता है स्किन ना अच्छी खासी कॉम्बिनेशन या नॉर्मल स्किन भी ना ड्राई स्किन भी ऑयली हो जाती है। मेरे टी जोन एरिया पे ना बहुत ज़्यादा ऑयल हो जाता है, तो फिर मैंने कहा चलो मैं यूज़ कर लेती हूँ इसको, समर्स में कर लेती हूँ। तो मैंने इसे यूज़ किया। इसको यूज़ करने के बाद मेरी स्किन पर थोड़ी देर तक ना इतनी ज़्यादा ड्राइनेस, इतनी ज़्यादा ड्राइनेस कि मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद भी बहुत ज़्यादा ड्राइनेस हो रही थी। सेकेंड, मेरे स्किन पर थोड़ी देर बाद ना ऐसे हीट सी निकलने लग गई, जैसे लाइक कुछ हीट हीट सी निकल रही है, मुझे ऐसा कुछ अजीब सा लगने लगा जैसे बहुत गर्मी लगती है। सेकंड, उसके बाद जैसे हीट निकल रही तो मुझे इचिंग होने लग गई थोड़ी देर के लिए। अभी नॉर्मल है क्योंकि मैंने अपना जो डेली मॉइस्चराइज़र है वो दो से तीन बार लगाया तो मुझे नॉर्मल हो गया। लेकिन जब मैंने इसे यूज़ किया ना तो पंद्रह मिनट तक मेरी स्किन पर ये प्रॉब्लम बनी रही, तो मुझे ऐसा लगा कि शायद ये मेरी स्किन पर सूट नहीं कर रहा है। और पहले भी मैंने salicylic Acid के एक दो जो प्रोडक्ट है वो यूज़ किया, बट तब ऐसा मेरे साथ नहीं हुआ। I don't know कि इसके अंदर कुछ है और भी ऐसी चीज़ डाली गई है जो मेरी स्किन पर सूट नहीं की है। तो मैं सिर्फ आप लोगों के साथ ये कहना चाहती हूँ कि ये जो प्रोडक्ट है वो सभी की स्किन पर सूट करने वाला नहीं है। ऑयली एंड ऑयली स्किन, जिनकी बहुत ज़्यादा हाईली ऑयली स्किन है उनकी स्किन पर ये सूट कर सकता है, लेकिन फिर भी आप एक पैच टेस्ट कर लेना, अगर आपकी स्किन पर सूट ना करे तो ये आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है। एंड एक और चीज़ कि इसको यूज़ मैंने किया एक ही बार, इसकी फ्रेगनेंस बिल्कुल भी नहीं थी, काफ़ी नॉर्मल सा टेक्सचर था, जेल बेस्ड टेक्सचर है इसका। मैंने इसे अपने फेस पर लगाया, इसने मेरी आइज़ में भी बहुत ज़्यादा इचिंग की, मैं बहुत ज़्यादा तक मतलब मैंने इसे आइज़ पर बहुत ज़्यादा अच्छे से लगाया भी नहीं, फिर भी मेरी आइज़ में ना इचिंग सी होने लगी। और सेकंड, मैं बहुत ज़्यादा इस देर तक इसको अपने फेस पे नहीं रख सकी। नॉर्मली मैं हमेशा आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि जब भी आप face wash यूज़ करते हैं तो आप फेस पे अच्छे से मसाज करो, एटलीस्ट उसको थर्टी टू फिफ्टी सेकेंड अपने फेस पर रखो, उसके बाद नॉर्मल वाटर से face wash करो। बट मैं इसे ट्वेंटी सेकेंड से ऊपर रख ही नहीं पाई। सो, तो मेरी तरफ से ये हाईली रिकमेंड बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं, आप अपनी स्किन पर जिसे ट्राई करना चाहते हैं तो आप एक पैच टेस्ट कर लेना, अदरवाइज़ आपको साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। तो मैं मुझे लगा कि मैं आप लोगों के साथ ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर शेयर करूँ कि कहीं आप लोगों के साथ भी ये प्रॉब्लम ना हो जाए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना and thank you for watching. Bye bye, take care.